हाय नमस्कार, स्वागत इस नई वीडियो में बात करने वाले हैं BSF Constable Tradesman की वैकेंसी जो है ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है। किस प्रकार से आपको फॉर्म को अप्लाई करना है Step by Step मैं आपको जो है एक लाइव फॉर्म फिल करके बताने वाला हूं, ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। BSF ने जो है ग्रुप सी पोस्ट पे वैकेंसी निकाली है दसवीं पास कैंडिडेट्स के लिए। ऑल इंडिया वैकेंसी है फ्रेंड्स, आप किसी भी राज्य से आते हैं तो फॉर्म को अप्लाई सकते हैं। सत्ताईस सौ अठासी पोस्ट पे वैकेंसी निकाली गई है और ये जो वैकेंसी फ्रेंड्स सभी जो है ट्रेड्समैन कांस्टेबल की वैकेंसी है। चलिए जानते हैं कैसे आपको फॉर्म को फिल करना है।
तो फ्रेंड्स BSF Constable Tradesman का फॉर्म फिल करने के लिए सबसे पहले आपको आना होगा इस वेबसाइट पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं करंट रिक्रूटमेंट ओपनिंग में ये जो है आ चुका है constable tradesman BSF group C इक्कीस बाईस और यहाँ से आपको Apply Link मिल जाएगा। सेम आपको जानकारी फ्रेंड्स आपको DS Helping Forever की वेबसाइट पे मिल जाती है। यहाँ पे आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप यूट्यूब का डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलेंगे तो ये लिंक मिल जाएगा अप्लाई का। और यहाँ पे आपको सत्ताईस सौ अठासी पोस्ट वैकेंसी निकाली गई है। कितना लास्ट डेट है, उसके बाद से एप्लीकेशन फी कितना है, एज क्या होनी चाहिए, कितना पोस्ट है, फीमेल भी यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकती है। सबसे बड़ी बात उसके बाद से क्वालिफिकेशन, हाइट आपकी क्या होनी चाहिए ये भी यहाँ पे देख सकते हैं, रेस कितना होगा, सब चीज आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो आप एक बार जरूर यहाँ से चेक करेंगे। इसके अलावा यहाँ पे आप जो है ऑनलाइन फॉर्म का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह से खुल जाएगा। सबसे पहले अपना नाम लिखेंगे, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। अगर आपने पहले से ऑलरेडी कोई भी फॉर्म फिल करके BSF का जो है ऑलरेडी आपने यूजर आईडी पासवर्ड बनाया है तो आप डायरेक्टली यहाँ पे लॉगिन भी हो सकते हैं। तो आप कैंडिडेट्स लॉगिन कर सकते हैं अगर आपके पास ऑलरेडी यूजर आईडी पासवर्ड है BSF का, तो पहले आपने कहीं भी फॉर्म फिल करा हो तो। फिलहाल अभी आप यहाँ पे जो है सब चीज भर के जो है जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। जैसे फ्रेंड्स आप यहाँ पे सबमिट करेंगे आपके मोबाइल पे ओटीपी चला जाएगा, आप ओटीपी को लिखेंगे और सबमिट करेंगे। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे ओटीपी लिख के सबमिट कर दिया, लेकिन यहाँ पे प्लीज वेट लिख रहा है। देखिए यहाँ पे प्लीज वेट तो लिख रहा है, बट क्या है ना कि आपको यूजर आईडी पासवर्ड मेल पे आ जा रहा है। यहाँ पे जो है थोड़ा सा सर्वर इसका स्लो देखने को मिलेगा, बट हम यहाँ पे सबमिट करें तो आगे नहीं बढ़ रहा है। बट यहाँ पे क्या है कि आपका यूजर आईडी पासवर्ड जो है आपके मेल आईडी पे चेक करेगा, आ गया होगा, या एसएमएस भी यहाँ पे आपको आ गया होगा। तो ये चीजें थोड़ा सा आपको देखने को मिलेगी प्रॉब्लम। आप अपना मेल आईडी को चेक करते रहें, यहाँ सबमिट करेंगे, आपके एक ही सबमिट में जो है आपको यूजर आईडी पासवर्ड आपके मेल आईडी पे मिल जाएगा। अब जब इस तरह से आईडी पासवर्ड आपको मिल जाता है तो आप क्या करेंगे, कैंडिडेट्स लॉगिन कॉर्नर पे क्लिक करके अपना ईमेल आईडी और जो मेल पे पासवर्ड आया वो और I am not robot पे क्लिक करके आप लॉगिन करेंगे। जैसे फ्रेंड्स आप लॉगिन होते हैं इस तरह से आपको गाइडलाइंस खुल के आ जाती है, आप इसको पढ़ना चाहते तो पढ़ सकते हैं, इसे यहाँ क्लोज कर देंगे। अब यहाँ पे आपका देखिए ऊपर कॉर्नर पे जो आपका नाम शो कर देता है, और अगर आपने फ्यूचर में कभी भी फॉर्म फिल करेंगे तो यहीं पे उसका एप्लीकेशन हिस्ट्री शो करेगा। आपको क्या करना है, अपना my profile का ऑप्शन मिलेगा, आप अपने प्रोफाइल को जो है यहाँ पे देखिए जीरो दिखा रहा है ना, आप इसको हंड्रेड परसेंट करेंगे। अगर आपने पहले कभी BSF का फॉर्म फिल करा है तो आप उसी यूजर आईडी पासवर्ड से क्या करेंगे, लॉगिन होके और डायरेक्टली आप जो है रिक्रूटमेंट ओपनिंग पे क्लिक करके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मैं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन भी करके बता रहा हूँ, इसलिए यहाँ पे मैं जो है थोड़ा सा एक्स्ट्रा समय आपको लगेगा, बट आपको फुल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिलेगी।
जैसे आप हमारे फाइल प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे, आपका प्रोफाइल यहाँ सेट करने का ऑप्शन आएगा। तो मैंने क्लिक कर दिया है। पे क्लिक करने के बाद इस तरह से आपको फॉर्म खुल जाते हैं। यहाँ पे other details, qualification, work experience है तो डालिएगा, नहीं छोड़ेंगे। फिर सर्टिफिकेशन, तो ये सारे कंप्लीट करने हैं। यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन पूछा आपके पास क्या है, तो सबके पास आधार कार्ड होगा, आधार चूज करेंगे और आधार नंबर को यहाँ लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ को जो है चूज करेंगे, इस तरह से कैलेंडर ओपन हो जाएगा और कैलेंडर से आप अपना डेट ऑफ बर्थ को चॉइस करेंगे। फिर यहाँ पे आपकी आई ऑटोमेटिक आ जाएगी। नेशनलिटी आपको इंडियन यहाँ पे रहेगा। फिर अपना फादर्स नेम, मदर्स नेम, फिर पूछ रहा है शरीर में कोई जो है परमानेंट जो बॉडी में पहचान होती है ना, जैसे तिल का निशान, कटा का निशान, कोई भी शारीरिक चिन्ह आपको बता देना है। फिर यहाँ पे आपको जेंडर बताना है, तो जेंडर में देखिए दोनों का ऑप्शन आ रहा है, मेल फीमेल दोनों, तो इस वैकेंसी में दोनों कैंडिडेट्स यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। फिर आपका अनमैरिड है कि मैरिड है यहाँ पे आ गया। फिर आपको रिलीजन बतानी है, हिंदू मुस्लिम क्या है, कैटेगरी बतानी है, आप S C S T OBC क्या है, जो भी आपका कैटेगरी यहाँ पे चूज करेंगे। मान लीजिए हमने यहाँ पे ओबीसी चूज करा तो पूछ रहा है कि do you belong to non creamy layer certificate, अगर आप नॉन क्रीमी लेयर से बिलोंग करते हैं तो यस करेंगे। और अपनी प्रमाण पत्र की संख्या, इसको ऐसा कब वो इशू हुआ, मतलब कहाँ से इशू हुआ है, कौन से राज्य से। फिर आप इशूइंग डिस्ट्रिक्ट, अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम बताएंगे। फिर यहाँ पे किसके द्वारा इशू किया गया है, डीएम के द्वारा, एडीएम के द्वारा, सिटी मैनेजर, डिप्टी, जिसके भी द्वारा यहाँ पे इशू किया गया उसको चूज करेंगे। फिर आपका इशू का डेट क्या है यहाँ पे चूज करेंगे। अगर मान लीजिए आप सेम एससी एसटी को भी यहाँ पे सेम चीज आपको बतानी होगी और ईडब्ल्यूएस को भी यहाँ पे सेम चीज बतानी होगी। अगर मान लीजिए आप अनरिजर्व हैं तो ये सारे चीजें हट जाएंगे, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या करेंगे, भरेंगे। फिर यहाँ पूछ रहा है कि सब कैटेगरी रिजर्वेशन, क्या आपको कोई विकलांगता है, अगर है तो यस करेंगे, नहीं तो यहाँ पे नो करेंगे। यहाँ पे यस का ऑप्शन है ही नहीं, क्योंकि BSF लोग जो है, सॉरी विकलांग लोग जो है BSF में जा ही नहीं सकते, तो यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे नो ही आएगा। एक्स सर्विस मैन है, भूतपूर्व सैनिक है, यस नो बताना है। फिर आपको डिपार्टमेंटल विभागीय कैंडिडेट्स हैं, यस नो में आपको बताना है, नहीं तो यहाँ पे सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट आपको आएगा। फिर यहाँ पे आपको सेव एंड नेक्स्ट कर देनी है। जैसे सेव एंड नेक्स्ट करते हैं आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन सेव हो जाता है। यहाँ पे इस तरह से मैसेज आ जाएगा। अब आपको अपना पूरा एड्रेस लिखना है, जो भी आपका परमानेंट एड्रेस है लिखेंगे, पिन कोड लिखेंगे, यहाँ पे राज्य चूज करेंगे, डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे, अपने गांव का नाम या शहर का नाम लिखेंगे, पुलिस स्टेशन यहाँ पे लिखेंगे। अगर दोनों सेम सेम रहेगा तो यहाँ टिक कर देंगे, तो कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस पे आपका सेम सेम टिक हो जाता है। फिर यहाँ पे आपको सेव एंड नेक्स्ट कर देनी है। एड्रेस भरने के बाद से जैसे आप नेक्स्ट करेंगे, यहाँ पे आपको एनसीसी के बारे में पूछ रहा है कि आप एनसीसी प्रमाण पत्र धारक हैं, यस करेंगे और बताएंगे, नहीं है तो यहाँ पे नो करेंगे। फिर आपकी हाइट के बारे में पूछ रहे हैं कि आपकी हाइट क्या, आपकी चेस्ट क्या है, फिर यहाँ पे आपका वजन क्या है, ये चीज आपको बताना है। फिर यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या आपको किसी क्रिमिनल केस में बैकलिस्ट, ब्लैक लिस्ट किया गया है, क्रिमिनल केस आपके अगेंस्ट है, यस नो आपको बतानी है, नो कर देंगे। फिर आगे यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पे आपका क्वालिफिकेशन ऐड करने का ऑप्शन आएगा। तो देखिए यहाँ पे आपने जहां तक पढ़ाई करा है ना, सभी क्वालिफिकेशन को बारी बारी से ऐड कर लेंगे।
सबसे पहले आप यहाँ पे मैट्रिक ऐड करेंगे, अपना सर्टिफिकेट नंबर लिखेंगे, यहाँ पे आपने कब मैट्रिक पास करा है ये चीज यहाँ पे आपको चूज करनी है। फिर अपना राज्य चूज करना है, किस राज्य से आपने पास करा है, फिर उसके अकॉर्डिंग बोर्ड का नाम आ जाएगा, अपना जो भी बोर्ड का नाम है, जैसे यहाँ पे मैंने Bihar school examination board choose करा, नहीं आ रहा है, स्टेट बोर्ड चूज कर सकते हैं, या इसमें से खोजेंगे अगर है तो चूज करेंगे, नहीं तो यहाँ पे स्टेट बोर्ड भी यहाँ पे चूज कर सकते हैं, बिहार बोर्ड स्टेट बोर्ड है। अब यहाँ पे क्या करेंगे फ्रेंड्स, आपको ऐड करना है। जैसे आप ये ऐड पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे आपको जो दसवीं क्लास की जानकारी देखिए यहाँ पे ऐड हो चुका है। तो उसी तरह से आप जो है मैट्रिक से स्टार्ट करेंगे और आपने जहां तक पढ़ाई करा है वो सब जो है यहाँ पे लिख देंगे, मतलब उसको ऐड कर देंगे। जैसे हमने इंटरमीडिएट भी पढ़ा है तो इंटरमीडिएट भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप जो ऐड करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते हैं। अगर आपने कोई आईटीआई कर रखा है तो आईटीआई भी यहीं में ऐड करेंगे, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे आपको देखिए डिप्लोमा का है, हर एक चीज का आईटीआई का भी है, बैचलर डिग्री भी है, यहाँ पे सर्टिफिकेट भी कोई आपने करा है, जैसे कंप्यूटर का सर्टिफिकेट कोर्स आपने कर रखा है तो कंप्यूटर वाला भी यहाँ पे क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। तो सभी चीज को आप बारी बारी से यहाँ पे ऐड करके यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। जैसे नेक्स्ट करेंगे यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस पूछेगा, क्या आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है, अगर है तो यस करेंगे और उसकी जानकारी बताएंगे, नहीं है तो यहाँ पे क्या करेंगे, सिंपली आप जो है नो भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप सेव कर देंगे, फिर यहाँ पे आपको जो है नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करते ही फ्रेंड्स ये फिर से आगे बढ़ जाएगा और आपको जो है डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए बोलेगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको फोटो अपलोड करनी है, फिर सिग्नेचर, फिर यहाँ पे हाई स्कूल के, मतलब आपने जहां तक क्वालिफिकेशन ऐड करेंगे उन सबका यहाँ पे मार्कशीट जो है सर्टिफिकेट अपलोड करने का ऑप्शन आएगा। फिर यहाँ पे आपको कास्ट सर्टिफिकेट, तो S C, S T, E W S और ई बी सी जो बी सी वगैरह होते हैं उनको अपना कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड करना होगा। और यहाँ बताया गया है कि फोटो का जो साइज होनी चाहिए तीस के बी से लेकर सौ के बी के बीच, सिग्नेचर का बीस से पचास, और जो भी डॉक्यूमेंटेशन है उन डॉक्यूमेंटेशन का साइज जो होनी चाहिए वो तीस से लेकर सौ के बी के बीच होनी चाहिए। और फॉर्मेट आप कोई सा भी रख सकते हो, पीडीएफ भी रख सकते हो या जेपीजी कोई भी रख सकते हो आप। उसके बाद यहाँ पे आपको सेव एंड नेक्स्ट कर देनी है। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करके फ्रेंड जिसे नेक्स्ट करेंगे यहाँ पे आपका प्रोफाइल अपडेटेड सक्सेसफुली यहाँ पे आ जाएगा, मतलब आपका प्रोफाइल कंप्लीट हो चुका है। फिर से आपको इंस्ट्रक्शन खुलेगा, इसे क्लोज करेंगे और आप देखिएगा यहाँ पे कंप्लीट हंड्रेड परसेंट दिखा देगा। जब तक आप यहाँ पे हंड्रेड परसेंट नहीं करेंगे आपको यहाँ पे प्रोफाइल जो है आगे फॉर्म नहीं भर पाएंगे। अब आपने प्रोफाइल सेट कर लिया ना, अब यहाँ पे आपको जो है करंट रिक्रूटमेंट, मतलब यहाँ पे रिक्रूटमेंट ओपनिंग्स वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको जो करंट रिक्रूटमेंट चल रहा है यहाँ पे आपको दिखा देगा कांस्टेबल ट्रेडमैन BSF, और यहाँ पे आपको अप्लाई here पर ऑप्शन आएगा, इस पे क्लिक कर देंगे। जैसे फ्रेंड्स आप उस पर क्लिक करेंगे आपको अपना पोस्ट चूज करने का ऑप्शन आएगा, जिस भी पोस्ट के आप अप्लाई करना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आप अपना पोस्ट को जो है चूज करेंगे। तो जो भी आपके पास पोस्ट है उस पोस्ट को यहाँ पे चूज करेंगे। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पे चूज करा है, मतलब ये आपके प्रोफाइल के अकॉर्डिंग यहाँ पे खुल के आएगा, तो आप यहाँ पे देखेंगे। फिर यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट करेंगे।
पोस्ट चूज करने के बाद से फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्वालिफिकेशन चूज करने का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे अपना क्वालिफिकेशन को चूज करेंगे मैट्रिक, और यहाँ जो भी आपका पोस्ट रहेगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे क्वालिफिकेशन आएंगे। फिर आपके पास पूछ रहा है कि two years work experience in respective trade, अगर आपके पास है तो यहाँ पे आप यस करेंगे, नहीं है तो इसे छोड़ भी सकते हैं क्योंकि यहाँ पे स्टार मार्क्स नहीं लगा है। फिर यहाँ पे वन ईयर का बोल रहा है कि कोर्स आपको इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग ये सब चीज है तो इसे यस करेंगे, नहीं है तो छोड़ देंगे। टू ईयर का डिप्लोमा है उस ट्रेड में तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, यस करेंगे, नहीं तो छोड़ देंगे। फिर यहाँ पे आपको फिजिकल के बारे में पूछ रहा है तो यहाँ पे आप देखिए ऑलरेडी यहाँ पे आपका कैटेगरी आएगा कि आप किस कैटेगरी से अप्लाई किए हैं, और यहाँ पे आपके हाइट वेट वगैरह आएगा। अब यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का ऑप्शन आ रहा है, मतलब ये कि क्वालिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स आपका क्या है, तो क्वालिफिकेशन में आपका मैट्रिक बोला गया तो मैट्रिक का यहाँ पे जो है सर्टिफिकेट को अपलोड कर देंगे। वर्क एक्सपीरियंस है तो इसे आप अपलोड करेंगे, नहीं तो इसे छोड़ देंगे। फिर पूछ रहा है डोमिसाइल, आपका निवास प्रमाण पत्र यहाँ पे क्या करेंगे, अपलोड करेंगे। इसका भी साइज देख सकते हैं तीस से सौ के के बीच होनी चाहिए। फिर यहाँ पे आपको सेव एंड नेक्स्ट करना है नीचे में। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे जो एक्सपीरियंस के बारे में बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं भरा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे फॉर्म आगे नहीं बढ़ रहा है। यहाँ पे आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे नेक्स्ट करने पे देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, यहाँ पे आप मैंने नेक्स्ट पे क्लिक करा है और यहाँ पे अभी बोल रहा है कि at least one experience is mandatory. तो इन तीनों में से कोई आपके पास एक्सपीरियंस होना जरूरी है। तो आप यहाँ पे जो है टू इयर्स का work experience in respective trade, मतलब मान लीजिए हमने यहाँ पे माली चूज करा है तो माली में जो हम कम से कम दो साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। या तो आपने आईटीआई कर रखा है तो भी आवेदन कर सकते हैं, या आपने दो साल का डिप्लोमा कर रखा है इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से, वो भी आप आवेदन कर सकते हैं। तो इसमें से कोई एक आपको जो है होना चाहिए, तो आपको यहाँ पे कोई ना कोई एक आपको लगाना होगा और उसका सर्टिफिकेट आपको नीचे में अपलोड करना होगा क्वालिफिकेशन के बगल वाले में। उसको ऐड करने के बाद से फ्रेंड्स आप यहाँ पे नीचे में सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। अब जैसे फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे जो है एक्सपीरियंस अटैच करके यहाँ पे जैसे मैंने नेक्स्ट मारा तो यहाँ पे फॉर्म सबमिट हो गया। इससे पहले फ्रेंड्स फॉर्म सबमिट नहीं हो रहा था, बोल रहा था कि एक्सपीरियंस मैंडेटरी है, कोई तीनों में से कोई एक एक्सपीरियंस आपके पास होनी चाहिए। अब यहाँ पे आपको प्रीव्यू आ जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे थोड़ा सा आपको मिलाना है कि जो भी आपने जानकारी फिल करा है सब चीज सही है कि नहीं है। यहाँ पे देखिए अभी एप्लीकेशन स्टेटस पेंडिंग दिखा रहा है, एप्लीकेशन फी भी यहाँ पे अनपेड दिखा रहा है। हालांकि मैं फॉर्म जो है एस टी से आवेदन कर रहा हूँ तो इसमें एप्लीकेशन फी नहीं लगने वाला है, मैं सबमिट करूंगा वैसे ही फाइनल सबमिट हो जाएगा। तो आपको मिलाते हुए नीचे आना है और यहाँ पे आपको अपना प्लेस लिखना है, मतलब आप कहाँ के से फॉर्म को भर रहे हैं ये लिखना है। फिर आपको अपना जो है प्रीफरेंस चूज करना है एग्जाम सेंटर नीचे में कि आप कहाँ एग्जाम सेंटर लेना चाहते हैं, आपको इसमें से कोई एक जगह चूज कर लेंगे जहां आपको नियरेस्ट लगे उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे जो है इसमें से ऑप्शन कोई भी चूज कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको एग्री करना है और यहाँ पे आपको फॉर्म को सबमिट करना है। इस तरह से सबमिट करेंगे, फिर आपको एग्री एंड पे पे क्लिक करेंगे। अब आपको पेमेंट गेटवे पे चले जाएंगे। अगर आप एस सी एस टी होंगे तो आपको फॉर्म सबमिट हो जाएगा, ओबीसी होंगे, जनरल होंगे, ईडब्ल्यूएस होंगे तो आपको पेमेंट गेटवे पे लेकर जाएगा और वहां पे आपको एप्लीकेशन फी जमा करना है। फिर आपका फाइनल सबमिट होगा प्रिंट आउट। तो हम यहाँ पे आगे प्रोसेस कर दिए, थोड़ा सा ये समय ले रहा है क्योंकि साइट बहुत ज्यादा धीरे चल रहा है।
जिसे फ्रेंड्स आप सबमिट कर देंगे, यहाँ पे thank you लिख देगा। अब यहाँ पे आपको प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा। इस तरह से फ्रेंड्स आपको जो बीएसएफ कांस्टेबल ट्रेडमैन का फॉर्म को फिल करना है, आप यहाँ प्रिंट करके हार्ड कॉपी जरूर रख लेंगे। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको जानकारी अच्छी लगी। जानकारी अच्छी लगी वीडियो को लाइक करेगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दी जाए तो और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।